जय हिंद साथियों, आज हम C I R government dot in पे रिपोर्ट करने का पूरा विस्तृत तरीका जानेंगे। तो आपको मैं ले चलता हूं अपनी मोबाइल स्क्रीन पे कि किस प्रकार से आप आसानी से अपने लॉस्ट मोबाइल की या चोरी हुए मोबाइल की रिपोर्ट दर्ज करा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं पूरा तरीका। जैसा कि आप देख रहे हैं C I R dot G O V dot in पर आप जाके सर्च करते हैं तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो रहा है। तो अपने को क्या करना है, सी I R services में जाना है। यहाँ पे ब्लॉक स्टोलन और लॉस्ट मोबाइल ये ऑप्शन लिखा हुआ है। अपने को अनब्लॉक मोबाइल चेक रिक्वेस्ट ये भी है। तो अपने को क्या करना है, जो फर्स्ट ऑप्शन है लॉस्ट स्टोलन मोबाइल, यहाँ क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे वो मोबाइल नंबर एंटर करना है जिस मोबाइल नंबर आपके चालू है, जिस पे ओ टी पी भी आ सके, क्योंकि ओ टी पी इसी नंबर पे आएगा और उसी को वेरीफाई करना होगा। तो उसके बाद आपका अगर मोबाइल ड्यूल सिम है, दो सिम वाला है, तो यहाँ पे दूसरी सिम के नंबर डालिए। उसके बाद आपको यहाँ पे I M E I number डालने हैं। अगर आपको I am I number याद नहीं है तो आप स्टार हैच जीरो छः हैच लगा के अपने I A I M E I number ले सकते हैं। ड्यूल सिम है, सेकंड I am आई डालना है। फिर आपको क्या करना है, अपने मोबाइल का मॉडल सर्च करना है, यानी कि कंपनी सर्च करनी है, कौन सी कंपनी का, जैसे सैमसंग का तो सैमसंग कंपनी यहाँ पे एंटर करनी है। फिर आपको नीचे आना, नीचे आके डिवाइस मॉडल यानी कि कौन सी मॉडल है आपका, तो वहाँ पे मॉडल एंटर करना है। उसके बाद आपको जो परचेजिंग करते हैं उस टाइम पे इनवॉइस होता है, जो बिल होता है, वो बिल यहाँ पे आपको अटैच करना है, यानी कि जो खरीदारी करते समय आपने बिल लिया था वो बिल आपको यहाँ पे डालना है। ठीक है, बिल, बिल की जो पीडीएफ है वो यहाँ पे डालने के बाद नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है। आपको अब गुमशुदगी स्थल के बारे में पूछा जाएगा कि आपका मोबाइल कहाँ गुम हुआ था। जैसे मेरा डेगाना हुआ था तो मैंने यहाँ डेगाना डाल दिया। अब मेरे को समय डालना है, जो भी मेरा टाइम है मैंने यहाँ डाल दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, स्टेट सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा स्टेट राजस्थान है तो मैं नीचे स्क्रॉल करके राजस्थान सेलेक्ट कर लूँगा। मेरा डिस्ट्रिक्ट नागौर है तो मैं यहाँ पे स्क्रॉल करके मैं जहाँ पे नागौर आएगा मैं अपना नागौर स्क्रॉल करके नागौर सेलेक्ट करूँगा। अब मेरे को क्या है, पुलिस स्टेशन जिस स्थान पे गुम हुआ है उसका थाना कौन सा लगता है, डेगाना, तो मैंने डेगाना। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कंप्लेंट नंबर। आपको जो police dot G O V dot in जो आपने राजस्थान पुलिस की वेबसाइट पे या आप थाने में लिखित रिपोर्ट दर्ज कराई है तो उसकी जो रसीद है उसको यहाँ पे यूज़ करना है, क्योंकि यहाँ पे अपलोड मांगा जाएगा तो वो आपको रसीद और उसके कंप्लेंट नंबर यहाँ पे एंटर करने हैं, उसके बाद ही आगे बढ़ पाएंगे, नहीं तो आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे क्योंकि मेडिड एंट्री है। तो यहाँ पे ये डालने के बाद आपको क्या करना है, नीचे की तरफ स्क्रॉल करके आपको ओनर नेम यानी कि मोबाइल के जो धारक है उसका नाम पते डालने हैं। जैसे मैंने अपना नाम डाल दिया, मेरा जो एड्रेस है पूरा एड्रेस डालूंगा। उसके बाद आपको क्या है कि जो नीचे है कि आपको एक आइडेंटिटी देनी होगी अपनी खुद की पहचान, आधार कार्ड है, पैन कार्ड है, वोटर है, कुछ भी हो, तो यहाँ पे आपको आइडेंटिटी नंबर डालने होंगे जो कि आपके आधार कार्ड नंबर है, पैन कार्ड नंबर है, जो भी यहाँ पे आपको डालने होंगे। उसके बाद आपको अपनी मेल आईडी एंटर करनी है।
यहाँ पे मेल आईडी एंटर करनी है, जैसे मेरी मेल आईडी है तो मैं अपनी मेल आईडी डाल दूंगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करके क्या करना है, जो मेल आईडी एंटर करने के बाद आपको जो कैप्चा दिखाई दे रहा है ये कैप्चा यहाँ पे फिल करना है। यानी कि जो कैप्चा है वो कैप्चा कोड आपको ऊपर दिए गए हैं, जो कैप्चा है वो यहाँ पे एंटर करना है। कैप्चा एंटर करने के बाद ही आप आगे बढ़ पाओगे, ठीक है। जैसे ही कैप्चा एंटर किया तो उसके बाद आपके सामने जो ये ओटीपी वाला सिस्टम है, जो ऊपर मोबाइल नंबर मैंने बताए थे, जो नंबर आपके द्वारा ऊपर यूज़ किए गए थे वही नंबर यहाँ पे, उसी नंबर पे ओटीपी आएगा, नहीं तो ओटीपी आप प्राप्त नहीं कर पाओगे। तो मैंने बताया था ये नंबर है वही ओटीपी के लिए यूज होगा। उसके बाद क्या करना, आपको सबमिट करने देना। सबमिट करने के बाद आपकी रिपोर्ट पुलिस, इस पुलिस के पास चली जाएगी। पुलिस द्वारा आपका मोबाइल सर्च करके आपको सूचित कर दिया जाएगा। अब आप चेक करना चाहो तो यहाँ पे एंटर जो चेक है उसके स्टेटस भी चेक कर सकते हो। यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी आपको प्राप्त होती है, वो यहाँ पे डाल के सबमिट करके आप चेक कर सकते हैं।